प्यारे बच्चों, आप सभी का MAHAMAYA CLASSES में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे चित्रकला के लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न जो आपके यूपी बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए अति महत्वपूर्ण है। ठीक है, चलते हैं पहले प्रश्न पे। पहला प्रश्न है, चारकोल क्या है? ऑप्शन है इसका ग्रेफाइट, लाल रंग, तैल रंग, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ग्रेफाइट। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? तो ऑप्शन दिया गया है अस्थाई, अस्थाई, चमकीले, धुंधले। तो इसका जो सही उत्तर है वो है अस्थाई। ठीक है, पेस्टल रंग अस्थाई प्रकार के होते हैं। ठीक है, चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न है कि समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? ठीक है, समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? तो पहला ऑप्शन है जिसका आधार कोण 45 अंश का हो, जिसका आधार कोण 75 अंश का हो, जिसका आधार कोण 60 अंश का हो और जिसका आधार कोण 90 अंश का हो। इसका सही उत्तर होगा डी, जिसका आधार कोण 90 अंश का हो। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न नंबर 4, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? ठीक है, ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? तो इसका सही उत्तर है 8। ठीक है, इन चारों ऑप्शनों में जो 8 दिया गया है, 8 प्रकार के रंग उसमें पाए जाते हैं। तो ये चौथा ऑप्शन जो डी ऑप्शन है वो क्या है, सही है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है रेखा क्या है? जिसमें ऑप्शन दिया गया है पैमाने से खींची जाने वाली, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, आकृति बनाने वाली और चित्र तैयार करने वाली। तो आपने सुना होगा कि दो बिंदुओं को मिलाने वाली क्या कहलाती है, रेखा कहलाती है। तो इसे कह सकते हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या होगी, रेखा होगी। तो जो हमारा बी ऑप्शन है वो क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होगी? कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होगी? तो ऑप्शन दिया H B, two B, two H and H. तो जो सही ऑप्शन होगा वो बी होगा, क्योंकि जो टू बी पेंसिल होती है वह सबसे डार्क लाइन बनाती है। ठीक है, अब है अगला सातवां प्रश्न। सातवां है, निम्नलिखित में से द्वितीयक रंग कौन सा है? निम्नलिखित में से द्वितीय द्वितीयक रंग कौन सा है? तो पहला ऑप्शन है लाल, दूसरा ऑप्शन है नीला, तीसरा ऑप्शन है नारंगी और चौथा ऑप्शन है पीला। इसमें जो सी ऑप्शन है नारंगी, वो क्या है? द्वितीयक रंग है। और बाकी देखिए जो लाल, नीला, पीला, ये है प्राथमिक रंग। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है आठवां, हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो सही ऑप्शन होगा, देखिए पहले ऑप्शन तो देख लीजिए, सामान्य, ठंडा, गर्म और कुछ नहीं। तो इसमें सही ऑप्शन होगा ठंडा, क्योंकि देखिए जब किसान खेतों में पहुंचता है तो खेत की हरियाली को देखकर वो बहुत शांति या खुश कर सकते हैं कि शीतलता महसूस करता है, अर्थात जो हरा रंग होता है वो हमारे नेत्रों पर ठंडा प्रभाव डालता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है प्राचीन, प्राचीन भारतीय, ठीक है, प्राचीन भारतीय पद्धति के अनुसार मुख्य रंग अथवा प्रारंभिक, प्रारंभिक रंग कितने माने जाते हैं? एफ का ऑप्शन है तीन, बी का ऑप्शन है चार, सी का ऑप्शन है पाँच और डी का ऑप्शन है छह। तो इसका सही उत्तर होगा ए, तीन रंग। तीन रंग ऐसे होते हैं जिसे हम प्रारंभिक रंग मानते हैं। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है दसवां, लाल रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए तो वह नारंगी हो जाएगा? ठीक है, तो ए फॉर क्या दिया है? हरा, बी नीला, सी पीला और डी काला। तो आप सभी लोग जानते हैं कि पीला रंग को अगर लाल रंग में मिलाया जाए, जाए तो वह कैसे हो जाएगा? नारंगी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है जल रंग चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उपयुक्त है? जल रंग का मतलब वाटर कलर का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उपयुक्त है? तो पहला है ऑप्शन पेस्टिल, दूसरा वाटमैन, तीसरा कार्टिज पेपर और चौथा है कैनवास। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह क्या होगा? वाटमैन होगा। ठीक है, जल रंग का चित्र बनाने के लिए वाटमैन जो पेपर होता है वो सबसे राइट पेपर माना जाता है। तो हमारा जो बी ऑप्शन होगा वाटमैन, वो बिल्कुल सही होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रंग इंद्रधनुष में नहीं है? ठीक है बच्चों, सभी लोगों ने देखा होगा कि बरसात के समय जब इंद्रधनुष बनता है उसमें बैजनी या पीनाला, ठीक है, ये सात रंग मिलकर के क्या बनाते हैं? इंद्रधनुष का निर्माण करते हैं। लेकिन आपने उसमें देखिए तो ऑप्शन में दिया है नीला, नारंगी, भूरा और लाल। तो आपको पता होगा, हंड्रेड परसेंट पता होगा कि भूरा कलर का तो ना इंद्रधनुष में कोई आकार नहीं होता, तो भूरा वाला ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल सही होगा, नकारात्मक वाक्य में सही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में प्रागैतिहासिक चित्र गुलाब, देखिए भारत भारत दो बार लिखा गया है। भारत में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन है पंचमढ़ी, भीमबेटका, आदमगढ़ और रायगढ़। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह क्या होगा? भीमबेटका। ठीक है, जो भीमबेटका है वो राइट आंसर है कि जिराफ ग्रुप का चित्र भीमबेटका में पाया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है अजंता गुहा मंदिर, अजंता गुफा मंदिर किस राज्य में है? देखिए गुहा की जगह गुफा भी, मतलब गुफा की जगह कभी गुहा भी पूछ लेता है, तो अजंता गुहा, गुहा या अजंता गुफा मंदिर किस राज्य में है? तो पहला ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है उड़ीसा, चौथा है महाराष्ट्र। तो ये इसका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। ठीक है, इसका सही आंसर होगा महाराष्ट्र। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है अजंता की किस गुफा के मंडप की छत पर सर्वश्रेष्ठ आलेखन प्राप्त होता है? अजंता की किस गुफा मंदिर के मंडप की छत पर सर्वश्रेष्ठ आलेखन प्राप्त होता है? जिसमें ऑप्शन दिया गया है गुफा संख्या दो, गुफा संख्या नौ, गुफा संख्या ग्यारह और गुफा संख्या उन्नीस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा डी, डी फॉर गुफा संख्या उन्नीस। ठीक है, गुफा संख्या उन्नीस। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला जो प्रश्न है उसमें दिया गया है दो शोकाकुल नारी, दो शोकाकुल नारी भित्ति चित्र कहाँ अंकित है? तो पहला ऑप्शन है अजंता में, दूसरा है बाघ गुफा में, तीसरा है बादामी में और चौथा है शीतलवासल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बी, बी फॉर बाघ गुफा। ठीक है, बाघ गुफा में। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है भारतीय चित्रकला में, सत्रहवां देखिए प्रश्न है, भारतीय चित्रकला में मानव आकृति का आदर्श प्रमाण क्या है? भारतीय चित्रकला में मानव आकृति का आदर्श प्रमाण क्या है? तो इसका दिया गया है पहला ऑप्शन एफ एक सौ आठ अंगुल, दूसरा ऑप्शन नब्बे अंगुल और तीसरा ऑप्शन सौ अंगुल और चौथा ऑप्शन एक सौ अट्ठाईस अंगुल। तो भारतीय चित्रकला में मानव आकृति का स्पष्ट प्रमाण या आदर्श प्रमाण ए फॉर एक सौ आठ अंगुल दिया गया। कितना होता है? एक सौ आठ अंगुल होता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला है मोनोकलर योजना किसे कहते हैं? ठीक है, मोनोकलर योजना किसे कहते हैं? तो पहला है प्राकृतिक रंग योजना, एक रंग योजना, दो रंग योजना और तीन रंग योजना। तो मोनोकलर योजना एक रंग योजना को कहते हैं। किसे कहते हैं? एक रंग योजना को कहते हैं। तो हमारा जो बी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी या अकेडमी कहाँ स्थित है? ठीक है, उत्तर प्रदेश में राज्य कला ललित, राज्य ललित कला अकेडमी कहाँ स्थित है? तो ए से प्रयाग, बी से लखनऊ, सी से कानपुर और डी से बनारस। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वह होगा हमारा लखनऊ। तो उत्तर प्रदेश राज्य में ललित कला अकेडमी कहाँ स्थित है? लखनऊ में स्थित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्न में से तटस्थ रंग कौन सा है? तटस्थ रंग कौन सा है? तो सफेद है, लाल है, हरा है और नीला है। ठीक है, निम्न में से जो तटस्थ रंग कौन सा होता है? सफेद रंग होता है। देखिए सफेद रंग का एक प्रश्न और आता है, टिंट बनाने के लिए, तो टिंट बनाने के लिए भी सफेद रंग ही क्या करता है? कार्य करता है। तो निम्नलिखित में से तटस्थ रंग कौन सा है? सफेद है। चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। देखिए अगला जो प्रश्न है कि वारली भित्ति चित्र किस राज्य से संबंधित है? वारली भित्ति चित्र किस राज्य से संबंधित है? तो पहला ऑप्शन है महाराष्ट्र, दूसरा ऑप्शन है मध्य प्रदेश, तीसरा है बिहार, चौथा है गोवा। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा बी फॉर मध्य प्रदेश। एमपी जो है भैया वारली भित्ति चित्र का स्थान माना जाता है। अब चलते हैं बाईसवें प्रश्न पे। देखिए बाईसवां प्रश्न है कि तानाखस कुंडलिनी चित्र किस क्षेत्र में है? तो तानाखस नहीं होता, ये क्या होता है पता है? तनखस इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? तानाखस गलत लिखा गया है, तनखस होना चाहिए। क्या होना चाहिए? तनखस। क्या होना चाहिए? त न खस, ठीक है, तनखस कुंडलिनी चित्र किस क्षेत्र में है? तो इसका सही उत्तर होगा, पता है, इसका सही उत्तर होगा, पहले ऑप्शन देख लीजिए एक बार। ऑप्शन दिया गया है लद्दाख, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा हिमाचल प्रदेश। ठीक है, ये क्या होगा? हिमाचल प्रदेश। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राजधानी चित्रकला का केंद्र नहीं है? निम्न में से कौन सा राष्ट्र, फिर से एक बार अगला प्रश्न है, एक बार ध्यान से देखिए कि इसमें दिया गया है भाई कि निम्न में से कौन सा राजधानी, तो राजधानी यहाँ नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सही उत्तर होगा राजस्थानी। क्या होना चाहिए? राजस्थानी।
इसका सही उत्तर होगा राजस्थानी। ठीक है, तो राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है। तो राजस्थानी चित्रकला केंद्र कौन सा नहीं है? तो इसका सही उत्तर आपको मिलेगा कि किशनगढ़, बूंदी, चावंड और गुलेर। इसका सही उत्तर है सी फॉर चावंड। चावंड है जो कि राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। किसके शासन काल में हमजानामा का चित्रांकन हुआ? तो ए से ए ऑप्शन है जहांगीर, बी ऑप्शन है अकबर, सी ऑप्शन है हुमायूं और डी ऑप्शन है शाहजहां। तो इसका सही बिल्कुल राइट आंसर होगा अकबर। अकबर के शासन काल में हमजानामा का चित्रांकन हुआ था। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है पच्चीसवां, राजा रवि वर्मा के चित्र का बड़ा संग्रह कहाँ है? राजा रवि वर्मा के चित्र का सबसे बड़ा संग्रह कहाँ है? तो पहला ऑप्शन है प्रिंस ऑफ वेल्स, दूसरा ऑप्शन है राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली, तीसरा ऑप्शन है सलारगंज संग्रहालय हैदराबाद और चौथा ऑप्शन है चित्रा आर्ट गैलरी त्रिवेंद्रम। इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा चित्रा आर्ट गैलरी त्रिवेंद्रम। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, खजुराहो का विख्यात मंदिर किस प्रांत में है? तो पहला ऑप्शन है Punjab, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. तो इसका जो सही उत्तर है वह एकदम है मध्य प्रदेश। ठीक है, खजुराहो का विख्यात मंदिर कहाँ स्थित है भैया? मध्य प्रदेश में स्थित है। देखिए ये बोर्ड एग्जाम में एकदम पूछने वाला प्रश्न है, प्रश्न है ये हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछा जा सकता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, ठंडा रंग कौन सा है? देखिए इनमें से वैसे हरा होता तो हरा होता, अब इसमें नहीं दिया गया है तो पीला, लाल, काला, नीला, तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा हमारा नीला। नीला रंग क्या होता है भैया? ठंडे रंग में भी गिना जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न में। अट्ठाईसवां प्रश्न है, बादामी गुफा कहाँ पाई जाती है? तो सही ऑप्शन होगा, पहला ऑप्शन होगा Aihole, A Aihole, B Mirzapur, C Raigarh और डी औरंगाबाद। इसका जो बिल्कुल सही उत्तर होगा, बादामी गुफा कहाँ पाई जाती है, उसका सही उत्तर होगा डी फॉर औरंगाबाद। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, उस भूतपूर्व प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो चित्रकार भी था। A for Chandrashekhar, B for BP Singh, C for Narasimha Rao और डी फॉर इंद्र कुमार गुजराल। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा B for BP Singh. BP Singh क्या थे? हमारे पूर्व प्रधानमंत्री भी थे, जो साथ साथ चित्रकार भी थे। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, चित्रकला किस श्रेणी में आती है? श्रव्य, दृश्य, दृश्य श्रव्य, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दृश्य का मतलब देखने से संबंधित है, श्रव्य सुनने से है, तो चित्रकला सुनी नहीं जाती। चित्रकला क्या होती है? चित्रकला देखी जाती है। तो जो बी ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है इकतीसवां, बोधिसत्व वज्रपाणि वज्रपाणि चित्रण किस शैली के अंतर्गत आता है? ठीक है, तो ये ऑप्शन है अजंता, बी से पहाड़ी, सी है राजस्थानी, डी फॉर मुगल। उसका जो बिल्कुल राइट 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 आंसर होगा वो होगा हमारा अजंता। अजंता बोधिसत्व वज्रपाणि चित्रण से संबंधित है। अब चलते हैं एकदम अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए होता है? ए से घनत्व, बी से काली घटा, सी से अंधेरा और डी से इनमें कोई नहीं। तो इसमें ये नहीं कि इनमें कोई नहीं है तो इनमें कोई नहीं वाला सही हो जाएगा। ठीक है, तो चित्र में जो गहरा रंग होता है वो घनत्व दिखाने काम में आता है। तो एक ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, तैल चित्रण में किस तेल का उपयोग होता है? ये भी प्रश्न देखिए बोर्ड एग्जाम आया तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है यार। ठीक है, तो तैल चित्रण में किस तेल का उपयोग करते हैं? तो पहला ऑप्शन ए फॉर नारियल, बी फॉर सरसों, सी से तारपीन और डी से इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही कौन सा ऑप्शन होगा? सी, सी फॉर तारपीन। तारपीन तेल तेल तो तैल चित्रण में प्रयोग किया जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, यूरोपीय चित्रण पद्धति का पर धार्मिक चित्र सर्वप्रथम किस भारतीय चित्रकार ने बनाए? A Nandlal Bose, B Raja Ravi Varma, C Rabindranath और डी स्मिता शेरगिल। तो इसका जो राइट आंसर होगा कि यूरोपीय चित्रण पद्धति पर धार्मिक चित्र सर्वप्रथम किस भारतीय चित्रकार ने बनाए? तो इसका सही उत्तर होगा बी फॉर राजा रवि वर्मा। ठीक है, अब चलते हैं अगले और इस सेशन के अंतिम प्रश्न पे। ठीक है, ध्यान से देखिए, सफेद रंग, हमने इसमें कहा गया रंग में कौन सा रंग मिलाने पर, रंग में कौन सा रंग मिलाने पर टिंट का निर्माण होता है? जिसमें दिया गया ए काला, बी भूरा, सी सफेद और डी लाल। तो इसका सही उत्तर होगा हमारा सी फॉर सफेद। सफेद रंग का या सफेद रंग को मिलाने से क्या बनता है? टिंट का निर्माण होता है। तो यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, तो मिलते हैं भाई इस तरह से महत्वपूर्ण प्रश्नों को की श्रेणी में। जय हिंद, जय भारत। अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।